कोविट की वज़े से ये पॉपिलर शो हुआ ओफ एर आक्टर ने शो के ओफ एर होनी पर लिखा एमोशनल पोस्ट वेल तो क्या है पूरी खबर चलिए हम आपको बताते हैं इस विडियो में कोविट की दूसी लहर के चलते हर जगा लॉकडाउन है जिसकी वज़े से टीवी सीरिस के शूटिंग पर भी इसका काफी असर हो रहा है जहाए के करके शोज ओफ एर हो रही है अब इस लिस्ट में एक और नाम चुड़ गया है जिहां वो है बालवे जिटल्स कोविट की वज़े से ये शो हो गया है ओफ एर शो ओफ एर होने पर शो के लीड आक्टर देव जोशी ने एमोशनल पोस्ट लिखकर शेयर करी है अपनी फीलिंग्स देव जोशी ने पोस्ट शेयर करते हुए लिखा नमस्कार दोस्तों यह मैसेच भारी मन से लिख रहा हूँ लेकिन यहां हम बालवी की जर्णी में एक और इंटर्वल ले रही है बालवी नौ साल की एक अमेजिंग जर्णी है जिसमें बालवी रिटर्ण्स एक नया चाप्टर है पिछले दो सालों से चल रहा ये एक मील का पत्थर साबित हुआ यह शो हसी और भावनाओं से भरा सवारी था लेकिसे सबसे महत्वबूर बात हम सभी और ठीम के लिए एक बहतरी नजोनी थी यह मेरे जीवन का अच्छे सबसे अच्छा एक्स्पीरिंस था मैंने काल, देवू, हैप्टी और बार्गी जैसे कई किरदारों को निभाया देव जोशी में आंगे लखा कि वो बहुत आभारी है कि दर्शकों ने उन्हें स्पार्ट में सुमिकार किया और इतने सालों तक उन पर प्यार बढ़साया उन्हों ने लखा इस महामारी में हम सभी को अपने तरीके से और सबसे बड़े पैमाने पर हमारी इंडस्टी को प्रभाविक किया है इसलिए हमें ब्रेक लेने के जरूरत है पोस्ट के आखिर में देव ने अपने फैंस के लिए लिखा अंत में हमेशा याद रखे चाहे कुछ भी हो बाल वीर हमेशा आपके साथ है वो आपकी रक्षा के लिए आप में से प्रतेक के अंदर है आपके मदद करते हैं और जब भी आपको जरूरत होती है तो आपका मारदक्शन करते हैं बेल देव जोशी ने ये इमोशनल पोस्ट शेयर किया अपने इस्टेग्राम पर आपका क्या कहना है इस पूरी खबर पर बताईएगा जरूर हमें कॉमेंट सेक्शन में इसी तरह की अपडेट्स के लिए फॉलो करते रहे हमारे चानल फीफा फूस्ट टेवी को चानल को लाइक और सबस्क्राइब जरूर करें